हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। साथियों आज BIHAR JUDICIARY को लेकर के हम आए हैं और BIHAR JUDICIARY से रिलेटेड आज हम मेजर एक्ट को लेकर के आए हैं साथियों, और आज इसके एमसीक्यू को सॉल्व करेंगे। और आज जो एमसीक्यू मैं लेकर के आया हूं आपके सामने वो है INDIAN EVIDENCE ACT 1872 का एमसीक्यू है साथियों। जो भी एमसीक्यू हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे उसके एक्सप्लेनेशन के साथ साथियों हम इस वीडियो के माध्यम से सॉल्व करेंगे। जो भी हमारे एग्जामिनेशन में आया हुआ है उन्हीं सभी एमसीक्यू को हम डील करेंगे। कहीं यूपी सीजे में आया है तो कहीं उत्तराखंड में आया है तो कहीं छत्तीसगढ़ में आया है तो कहीं उत्तराखंड में आया है तो कहीं BIHAR JUDICIARY में आया है। जहाँ जहाँ पे एग्जामिनेशन में जैसा जैसा जो भी क्वेश्चन आया है उन सभी क्वेश्चन को मैं दिखाते हुए चलूँगा आपको, और ये भी एनालिसिस कराते हुए चलूँगा कि कैसा क्वेश्चन है और क्या आपके एग्जामिनेशन में आने की इस क्वेश्चन की क्या पॉसिबिलिटी है कि नहीं है। तो दोस्तों बिना देर के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए साथियों, ये जो आज मैं सेशन आपके लिए लेकर आया हूँ ये है भारतीय साक्ष्य अधिनियम, जिसको कि हम लोग INDIAN EVIDENCE ACT के नाम से भी जानते हैं। और साथियों ये सेशन जो होगा आपके लिए बहुत ही रेलिवेंट सेशन साबित होगा, क्योंकि इसमें हम एमसीक्यू के बारे में बात करेंगे। और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि जो भी मैंने एमसीक्यू लिया है साथ-साथ में इसके एक्सप्लेनेशन भी दिया है, और आप अगर एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ते हैं तो ये आपके लिए और भी बेहतर हो जाएगा। साथियों देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो सामान्य है धारा 1 से लेकर के 4 के बीच में जितने भी क्वेश्चन फंस रहे हैं उन सभी क्वेश्चंस को हम यहाँ पे डील करने का कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में कह रहा है कि निम्नलिखित में से भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के लागू होने की सही तारीख क्या है। अब यहाँ से भी आपके एग्जामिनेशन में बहुतों बार क्वेश्चन पूछा है, आप यहाँ पे जीता जागता उदाहरण भी देख सकते हैं कहाँ कहाँ ये कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो साथियों इसका जो करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा वो बी वाला करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। और 1 सितंबर 1872, ये सभी लोगों को कहीं ना कहीं लर्न होता है कि 1 सितंबर 1872 को ही हमारा भारतीय साक्ष्य अधिनियम को क्या किया गया था, लागू किया गया था। अब इसके एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए कि इसका एक्सप्लेनेशन आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या वाकई में ये 1 सितंबर 1872 को ही लागू हुआ था कि मैं गलत बता रहा हूं। एक्सप्लेनेशन देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम का प्रवर्तन 1 सितंबर 1872 को हुआ था। यहाँ से आपको पता चल गया। इस अधिनियम का विस्तार संपूर्ण भारत पर है। और ये कहाँ से हमको पता चलता है, जब हम सेक्शन नंबर 1 देखते हैं, किसका, INDIAN EVIDENCE ACT का सेक्शन नंबर 1 देखते हैं, तो वहाँ पे हमको देख करके पता चल जाता है कि हाँ ये संपूर्ण भारत पे क्या है, इसका विस्तार है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डील करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 कब प्रवर्तन में हुआ, मीन्स कि कब प्रवृत्त हुआ था, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो साथियों ये जब प्रवृत्त हुआ था तो ये कब हुआ था, तो आप सभी लोगों ने अभी फर्स्ट क्वेश्चन में ही ऑब्जर्व किया था कि 1 सितंबर 1872 को प्रवृत्त हुआ था। और यहाँ पे क्या दिखाया गया, यहाँ पे क्वेश्चन को चेंज करके दिखाया गया, क्वेश्चन के नेचर को चेंज किया गया। आप यहाँ पे क्वेश्चन के नेचर को देखिए और यहाँ पे क्वेश्चन के नेचर को देखिए। यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर लागू हुआ और यहाँ पे दे दिया भारतीय साक्ष्य अधिनियम प्रवृत्त हुआ। तो दोनों क्वेश्चंस को आप देखिए, यहाँ पे आपको आंसर लगवाना मेरा उद्देश्य नहीं है कि मैं आया और आंसर आपको लगवा करके चला गया, नहीं, मेरा जो मेन इंटेंशन है आपको प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कराने का, आपको जो भी एमसीक्यू सॉल्व कराने का, आपको क्वेश्चन के नेचर को दिखाना है, क्योंकि जब आप क्वेश्चन के नेचर को देखेंगे तभी आप आगे बेहतर कर सकते हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे लागू होने की बात की जा रही है और यहाँ पे तुरंत प्रवृत्त की बात की गई की जा चुकी है कि मीन्स की प्रवृत्त कब हुआ था, तो दोनों देख करके आपको कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में। क्वेश्चन नंबर थर्ड में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर अधिनियमित हुआ था। तो ये कब अधिनियमित हुआ था साथियों? अब देखिए यहाँ पे नया क्वेश्चन बन रहा है, अधिनियमित हो, वहाँ पे लागू होने प्रवृत्त होने की बात कर रही थी, लेकिन यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे अधिनियमित की बात कर रहा है। कोडिफाइड कब हुआ था? तो ये पंद्रह मार्च अठारह सौ बहत्तर को इसको क्या किया गया था, अधिनियमित का किया गया था। इसके एक्सप्लेनेशन को डील करिए। कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर को गवर्नर जनरल की सहमति, किसकी सहमति उस टाइम दिया गया था साथियों? तो गवर्नर जनरल उस समय हुआ करता था। हमारे पास, हम स्वतंत्र नहीं हुए थे, हमारे पास कोई भी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नहीं हुआ करते थे। तो जो भी हमारे एक्ट को जो भी अनुमति दिया जाता था, किसके द्वारा दिया जाता था? तो at the time governor general की अनुमति दी जाती थी। तो 15 मार्च अठारह सौ बहत्तर को मिली, अर्थात इस तिथि को भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर क्या हुआ था, अधिनियमित किया गया था। कितने तारीख को? तो 15 मार्च अठारह सौ बहत्तर को इसको अधिनियमित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम लागू नहीं होता है। कहाँ पर लागू नहीं होता है साथियों? तो आप सभी लोगों को पता है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम कहाँ कहाँ पर लागू नहीं होता है, और ये आप देख भी सकते हैं। अभी एक्सप्लेनेशन भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा। ना तो ए पर लागू होता है और ना ही बी पर लागू होता है। ए में क्या कर रहा है, न्यायालय के समक्ष पेश किए गए शपथ पत्रों पर जो एफिडेविट हम लोग पेश करते हैं उस एफिडेविट पे हमारा Indian evidence act apply नहीं करता है। और सेकंड, मध्यस्थता के समक्ष कार्यवाहियों पर, और जो हम मीडिएशन प्रोसेस को इस्तेमाल करते हैं जिसमें हम लोग एडीआर मैकेनिज्म को फॉलो करते हैं, जिसको कहते हैं अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, इसमें भी हम क्या करते हैं, इसमें भी हम Indian Evidence Act का सहारा नहीं लेते हैं। ये भी भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत इसको भी नहीं माना जाता है। अब यहाँ पे एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए। अभी तो मैंने मोटा मोटा आपको एक्सप्लेनेशन बता दिया, अब ओरिजिनली एक्सप्लेनेशन को देखिए। कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा एक, धारा को भी देखिए यहाँ पे, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा एक में संक्षिप्त नाम, विस्तार और प्रारंभ के बारे में बताया गया है। Short title, extent and commencement के बारे में सेक्शन नंबर वन में आपको डिफाइन किया गया है। खंड के अनुसार यह अधिनियम यह अधिनियम भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 कहा जाता है। इसको जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम है इसको भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के नाम से ही short title extent and commencement के द्वारा इसको जाना जाता है। ठीक, इसका विस्तार संपूर्ण भारत पर होगा और यह सभी न्यायालयों के समक्ष न्यायिक कार्यवाहियों पर लागू होगा। किस पे लागू होगा तो यहाँ पे बता दिए गए, और सिर्फ और सिर्फ जुडिशियल प्रोसीडिंग्स पे लागू होगा, जो न्यायिक कार्यवाही होता है उसी पर लागू होगा, और जिसमें सेना न्यायालय भी शामिल होंगे, परंतु जिसमें निम्नलिखित शामिल नहीं है वे कौन से हैं? सेना न्यायालय जो सेना अधिनियम 1950 होंगे इनके ऊपर लागू नहीं होगा। क्या हमारा INDIAN EVIDENCE ACT नहीं लागू होगा। इंडियन नेवल डिसिप्लिनरी एक्ट 1934 लागू नहीं होगा। वायुसेना अधिनियम 1950 के अंतर्गत सपठित इसके ऊपर भी लागू नहीं होगा। किसी न्यायालय या अभिलेख के समक्ष प्रस्तुत शपथ पत्र पर भी लागू नहीं होगा। मध्यस्थ के समक्ष कार्यवाहियों पर भी लागू नहीं होगा। आपको पता चल गया कि कहाँ कहाँ लागू नहीं होगा, तो जो पांच जगह था पांचों जगह पे नहीं लागू होगा, और बाकी जो जगह है वहाँ पे INDIAN EVIDENCE ACT हमारा धूमधाम से लागू होगा। तो ये चीज़ें आपने ऑब्जर्व कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है। कहाँ पर लागू होता है? अभी हम लोग सेक्शन नंबर वन से लेकर के सेक्शन नंबर फोर को डील कर रहे हैं, तो इसके बीच जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं उन सभी क्वेश्चन को अगर हम लोग ऑब्जर्व कर लेते हैं तो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आएगा कहाँ से, और इस टाइप के प्रैक्टिस मैं आपको डेली करा रहा हूँ। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है। कहाँ पर लागू होता है? किसी न्यायालय या उसके समक्ष समस्त न्यायिक कार्यवाहियों में लागू होता है। अभी आप लोगों ने ऊपर एक्सप्लेनेशन को पढ़ा था कि एक्सप्लेनेशन में बताया था कि ये नेवल डिसिप्लिनरीज एक्ट पे लागू नहीं होता है, ये एफिडेविट पे लागू नहीं होता है, ये मीडिएशन पे लागू नहीं होता है, ये एयर नेवी और मार्शल लॉ पे ये लागू नहीं होता है। लेकिन जो समस्त न्यायिक कार्यवाहियाँ होती हैं उसके ऊपर क्या होता है, हमारा INDIAN EVIDENCE ACT apply होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है। कहाँ पर लागू होता है साथियों? तो न्यायालयों के समक्ष कार्यवाहियों पर लागू किया जाता है। जो भी न्यायिक हमारा कार्यवाही होता है उसी न्यायिक कार्यवाही के ऊपर हमारा INDIAN EVIDENCE ACT क्या करता है, प्रिवेल करता है। जो न्यायिक कार्यवाही नहीं होता उसके ऊपर नहीं प्रिवेल करता है। जैसे एडीआर मैकेनिज्म हम लोग फॉलो करते हैं, जिसको हम लोग अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशंस के बारे में जानते हैं, इस पे हमारा INDIAN EVIDENCE ACT follow नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Indian Evidence Act applies to the both and civil and criminal proceedings before court, it is the statement. ये कैसा स्टेटमेंट है? तो ये जो स्टेटमेंट बताया गया है यहाँ पे सही सही स्टेटमेंट बताया गया। स्टेटमेंट रीजन और असर्शन बेस भी आपके एग्जामिनेशन में बहुत क्वेश्चन पूछा जाने लगा है, इसीलिए रीजन और असर्शन बेस्ड क्वेश्चन पे आप मेन फोकस करके रखिएगा। अब इसके एक्सप्लेनेशन को देखिए। एक्सप्लेनेशन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 दीवानी एवं दांडी दोनों तरह के न्यायालयों के समक्ष कार्यवाहियों में लागू होता है। जाहिर सी बात है सिविल लॉ पे भी प्रिवेल करता है और क्रिमिनल लॉ पे भी प्रिवेल करता है। हमारा INDIAN EVIDENCE ACT, अतः विकल्प बी सही इसका उत्तर माना जाएगा। ये बात क्या कर रहा है, ये बात 100% करेक्ट कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें क्वेश्चन नंबर 8 है हमारा। क्वेश्चन नंबर 8 में कह रहा है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन को यहाँ पे निगेटिव टर्मिनोलॉजीज में पूछा कि कौन सा एक जो कथन है यहाँ पे सही नहीं दिया गया है। तो साथियों यहाँ पे आपको आंसर देख करके पता चल जा रहा है कि सी वाला ही इसका जो करेक्ट आंसर है यही सही नहीं है। इसमें कह रहा है यह कि एक मनुष्य की अमुक ख्याति है, यह तथ्य नहीं है, ये बात ये गलत कर रहा है। अब इसके एक्सप्लेनेशन को देखिए, एक्सप्लेनेशन में क्या कर रहा है, एक्सप्लेनेशन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 3 निर्वचन खंड के बारे में, मीन्स की इंटरप्रिटेशन क्लॉजेस के बारे में बात करता है। और जब हम लोग सेक्शन नंबर 3 को ऑब्जर्व करते हैं साथियों तो वहाँ पे टेन, दस प्रकार के इंटरप्रिटेशन क्लॉजेस के बारे में बात करता है, जिसमें कोर्ट आता है, डॉक्यूमेंट आता है, एविडेंस आता है, प्रूफ आता है, not proof आता है, डिसप्रूव आता है, मीन्स की तमाम तरह के 10 इंटरप्रिटेशन क्लॉजेस को वहाँ पे डिफाइन किया गया और उसी इंटरप्रिटेशन क्लॉजेस के बारे में बात कर रहा है। कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम धारा 3 निर्वचन खंड में तथ्य शब्द को परिभाषित, तथ्य शब्द को परिभाषित, परिभाषित किया गया, जिसके अनुसार तथ्य से अभिप्रेत है। तथ्य का मतलब क्या होता है? फैक्ट। फैक्ट का मतलब क्या होता है? उसके अंतर्गत आती है ऐसी वस्तु, ऐसी कोई वस्तु, वस्तुओं की अवस्था, मीन्स कि किसी भी चीज़ का मैटर या स्टेट ऑफ मैटर या वस्तुओं का संबंध जो इंद्रियों द्वारा बोधगम्य हो। सेकंड करा है कोई मानसिक दशा जिसके अंतर्गत आता, जिसकी भान किसी व्यक्ति को हो, या, या इस धारा के दृष्टांत अंग के अनुसार यह कि किसी मनुष्य की अमुक ख्याति है, यह कि एक तथ्य है। विकल्प सी इसका सही उत्तर मार्क किया जाएगा। ये क्या है? ये एक ख्याति के बारे में बात कर रहा है, एक डिफेमेशन के बारे में बात कर रहा है। यहाँ पे क्या किया जा रहा है? अमुक ख्याति के बारे में बात की जा रही है। तो आप लोगों ने एक्सप्लेनेशन के साथ इसको डील किया। क्वेश्चन नंबर 9 की हम बात करते हैं साथियों। क्वेश्चन नंबर 9 में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा यहाँ पे जो कथन दिया है, कौन सा ऐसा कथन है जो कि सही मार्क किया गया। तो इसका बी वाला करेक्ट आंसर होगा साथियों। और बी वाले में कह रहा है अधिनियम के विधेयक का प्रारूप सर जेम्स स्टीफन ने तैयार किया था। अगर पूछता है कि आपके INDIAN EVIDENCE ACT को किसने तैयार किया है, तो साथियों अगर INDIAN EVIDENCE ACT की हम बात करते हैं तो सर जेम्स स्टीफेंस के द्वारा ही तैयार किया गया था। अगर यहीं पे पूछ देता है कि आपके आईपीसी को किसने ड्राफ्ट किया था, तो हमारे लॉर्ड मैकाले साहब के द्वारा ड्राफ्ट किया गया था। और फतेह की बात मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि जो ये इंडियन पीनल कोड भी है, यही हमारा ड्राफ्ट करने के लिए स्टेफन साहब को भी दिया गया था। लेकिन स्टेफन साहब ने क्या कहा था, उस टाइम इनके पास टाइम नहीं था, अप्रोप्रिएट टाइम नहीं था, तो इन्होंने ड्राफ्ट नहीं किया। तो उसको ड्राफ्ट करने के लिए किसको दिया गया, लॉर्ड मैकाले साहब को ड्राफ्ट करने के लिए दिया गया। देखिए स्टेफन साहब की गुणवत्ता को देखिए, स्टेफन साहब ने जो INDIAN EVIDENCE ACT draft किया वो मात्र 167 सेक्शन में ही पूरे INDIAN EVIDENCE ACT को ड्राफ्ट कर दिया। लेकिन यहीं पे लॉर्ड मैकाले साहब को आप देखेंगे तो आईपीसी को बनाने में उन्होंने 511 सेक्शन को ले लिया। अब आप दोनों लोगों की गुणवत्ता को देख सकते हैं कि अगर यही हमारे इंडियन पिनल कोड को भी स्टेफन साहब ने ड्राफ्ट किया होता तो शायद दो से तीन सौ सेक्शनों के अंतर्गत इन्होंने निपटा दिया होता पूरे आईपीसी को भी, लेकिन ये अवसर इनको मिला था, लेकिन इन्होंने इस अवसर को मना कर दिया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों। ये एक फैक्ट था जो कि मुझे पता था, तो मैंने आपके साथ शेयर करना उचित समझा, ये कहीं लिखा हुआ आपको नहीं मिलेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के अंतर्गत साक्ष्य विधि है। साक्ष्य विधि कौन सी विधि होती है साथियों? तो ये प्रक्रिया विधि होती है, क्योंकि इसको प्रोसीजर, जब हम लोग प्रोसीजर को फॉलो करते हैं उसी टाइम हम इसको क्या करते हैं, साक्ष्य विधि को हम इस्तेमाल करते हैं। During the time of procedural, जब हम प्रोसीजर को फॉलो करते हैं, जैसे हम लोग सीआरपीसी को फॉलो करते हैं, सीपीसी को फॉलो करते हैं, तभी हम क्या करते हैं, तभी हम INDIAN EVIDENCE ACT का सहारा लेते हैं। और ये क्वेश्चन आप ऑब्जर्व करते हुए चलिएगा दोस्तों, ये मैं नहीं आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ ये पूछा गया, ये आप देखिएगा, आप ऑब्जर्व करिएगा क्वेश्चन को, वेटेज को अब आपको समझना है कि कहाँ कहाँ वाकई में इस क्वेश्चन को पूछा जा रहा है। एक्सप्लेनेशन को देखिए, साक्ष्य अधिनियम एक प्रक्रियात्मक विधि है। साक्ष्य जो विधि होता है ये एक प्रक्रियात्मक विधि होता है, धातव्य है, मीन्स कि आपको पता है कि अधिकारों के उपचार हेतु अपनाई जाने वाली कार्यवाहियों का निर्धारण करने वाली विधि को प्रक्रियात्मक विधि कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? इसी विधि को प्रक्रियात्मक विधि मीन्स कि लॉ ऑफ प्रोसीजर के अकॉर्डिंग इसको डील किया जाता है और इसको प्रोसीजरल लॉ के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी विधि को भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर का आधार माना जाता है? किसको आधार माना जाता है? तो इसका डी वाला करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। और इसमें कह रहा है उस स्थान की विधि को जहां किसी मामले में कार्यवाहियां की जानी है। लेक्स फोरी लॉ के बारे में हम बात करते हैं। जो हमारा लॉ है, जो हमारा INDIAN EVIDENCE ACT है, ये लेक्स फोरी लॉ पे डिपेंड करता है। लेक्स फोरी का मतलब होता है लॉ ऑफ द फोरम। जो लॉ ऑफ द फोरम होता है उसी law of the forum means कि लॉ ऑफ द लैंड के अकॉर्डिंग ये वर्क करता है। अब इसके एक्सप्लेनेशन को आप देखेंगे तो और भी बेहतर समझ में आ जाएगा। एक्सप्लेनेशन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर का धारा फोरम की विधि की बात करता है। मीन्स कि जिस जगह पे हम खड़े हैं, जिस धरती पे खड़े हैं, जिस देश की धरती पे खड़े हैं, उसी देश की धरती का कानून हमारे ऊपर क्या होगा, हमारे ऊपर प्रिवेल करेगा और वही कानून हमारे ऊपर लागू भी होगा। इसीलिए इसको लेक्स फोरी के नाम से जानते हैं, मीन्स कि लॉ ऑफ द फोरम के नाम से जानते हैं। और ये फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जामिनेशन में बार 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 पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, जिसके संबंध में house of lords, house of lords की बात करते हैं साथियों, तो ये यहाँ का नहीं है, इंडिया का नहीं है, ये अमेरिका, ये ब्रिटेन का कोर्ट है। कौन? हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने वेग बनाम, वेग बनाम Raven and Farmers, Farmers Junction Railway 1850 के मामले में निम्नलिखित स्पष्टीकरण दिया। अब इनके द्वारा क्या-क्या एक्सप्लेनेशन दिया, कैसा स्पष्टीकरण दिया गया है, कह रहा है साक्ष्य विधि स्थानीय न्यायालय की विधि होती है। जो साक्ष्य विधि होती है साथियों, ये स्थानीय न्यायालय की विधि होती है, मीन्स कि लॉ ऑफ द फोरम की विधि होती है। ठीक, अधिकारी विधि उनको उनको अधिशासित करती है। यह सब उस देश की विधि के अनुसार तय होता है जिसमें यह प्रश्न उठता है कि किस स्थान पर उपाय का पालन, उपाय का पालन होता है और निष्पादित न्यायालय का स्थान होता है। तो आप लोगों ने समझ लिया लेक्स फोरी की बात। लेक्स फोरी का मतलब होता है law of the forum, law of the land की बात ये कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, सही उत्तर को इंगित करिए। अब सही उत्तर को पूछ रहा है, सही उत्तर को कैसे हम इंगित करेंगे, और ये कहाँ हमको देखने के लिए मिलता है, साक्ष्य विधि के अंतर्गत। जो इसका करेक्ट आंसर है तो ये लेक्स फोरी लॉ है। अभी आप लोगों ने ऊपर लेक्स फोरी का नाम सुना था, लेक्स फोरी मीन्स कि law of the forum, law of the land के नाम से इसको जाना जाता है, और ये क्वेश्चन बार बार आपके एग्जामिनेशन में पूछा भी जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन में करा कि साक्ष्य विधि है, साक्ष्य किस प्रकार की विधि है, तो साक्ष्य साथियों जो साक्ष्य विधि है वो भूतलक्षी प्रभाव रखने वाली विधि के अंतर्गत आती है। कौन सी विधि? जो साक्ष्य विधि होती है ये भूतलक्षी प्रभाव रखने वाली विधि के अंतर्गत आती है। इसके एक्सप्लेनेशन को देखिए, एक्सप्लेनेशन के अकॉर्डिंग कह रहा है कि साक्ष्य विधि भूतलक्षी प्रभाव रखती है, मीन्स कि भविष्य लक्षी नहीं, भूतलक्षी प्रभाव रखती है। इतना ही नहीं, साक्ष्य विधि में किए गए परिवर्तन व संशोधन का भी भूतलक्षी प्रभाव होता है, केवल भविष्य लक्षी ही नहीं होता है, मीन्स कि प्रोस्पेक्टिव भी होता है, ओनली रेट्रोस्पेक्टिव ये लॉ नहीं होता है। कौन? हमारा INDIAN EVIDENCE ACT की अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन को डील करते हैं। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 का उद्देश्य उद्देशिका के अनुसार है। इसका क्या उद्देश्य है, इसका क्या उद्देशिका है, इसका क्या प्रियम्बल है? हर एक लॉ का अपना प्रियम्बल होता है, जैसे CONSTITUTION OF INDIA का आपका प्रियम्बल होता है, इसी तरह से आपका INDIAN EVIDENCE ACT का भी अपना प्रियम्बल है। और साथियों जब हम प्रियम्बल की बात करते हैं तो तीन बातों को ये बताता है। किस चीज़ के बारे में बात करता है? समेकन करने के बारे में, परिभाषित करने के बारे में और संशोधन करने के बारे में हमको बताता है कि इसके पास प्रियम्बल में तीन वर्ड है और तीन वर्ड दे करके आपको डेफिनेटली फंसाने का एग्जामिनर काम करता है और यही तीन आपके एग्जामिनेशन के लिए रामबाण होंगे। कौन? समेकन करना, परिभाषित करना और संशोधित करना, ये इसका प्रियम्बल है। किसका? INDIAN EVIDENCE ACT का यही तीन वर्ड प्रियम्बल के अंतर्गत आता है। कंसोलिडेट करना, अमेंड करना और उसको क्या करना, डिफाइन करना, यही तीन बातें यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। एक्सप्लेनेशन देखिए, प्रत्येक अधिनियम की एक उद्देशिका होती है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। जैसे आपके CONSTITUTION OF INDIA की प्रियम्बल है, जैसे आपका इंडियन पेनल कोड का प्रियम्बल है, एज यूजुअल आपका यहाँ पे भी INDIAN EVIDENCE ACT का भी अपना एक प्रियम्बल होता है। इसमें, इसमें उस उद्देश्य का उल्लेख किया जाता है जिसके लिए यह अधिनियम अधिनियमित किया जाता है। जाहिर सी बात है, जैसे आपके CONSTITUTION OF INDIA में जो भी प्रियम्बल में, जो भी ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन में जो भी बातें लिखी गई थी, वही आपके प्रियम्बल में लिखी गई थी। सेम ऐसे ही आपके INDIAN EVIDENCE ACT में भी लिखा गया था। साक्ष्य विधि की उद्देशिका के अनुसार साक्ष्य विधि का समेकन करना, परिभाषित करना और संशोधन करना इस विधि का उद्देश्य माना जाता है। किसका? INDIAN EVIDENCE ACT का। इसका भी प्रियम्बल है। आप लोग ये ना भूल के कहिएगा कि भाई साहब इसमें प्रियम्बल कहा दिया है, तो सबसे पहले आप खोजिएगा, एक्ट खोलिएगा, सेक्शन नंबर 1 खोलिएगा, उसके ऊपर ही आपको प्रियम्बल दिखेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, साक्ष्य विधि में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है, किसको शामिल किया गया? साक्ष्य विधि जो होता है ये एक प्रकार का नियम के बारे में बात करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 लागू होता है, तो ये कहाँ पे लागू होता है 1872 का कानून? तो साथियों आप यहाँ पे ऑब्जर्व करिए कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 समस्त न्यायिक कार्यवाहियों को लागू होता है। कहाँ पे लागू होता है? तो जितने भी हमारे जुडिशियल कार्यवाही होते हैं, जिसमें न्यायिक कार्यवाही होती हैं, उन सभी पे ये लागू होता है। किंतु यह प्रशासनिक अभिकरण की कार्यवाहियों पर या मध्यस्थता के समक्ष कार्यवाहियों पर लागू नहीं होता है। ये पॉइंट टू बी नोटेड, ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये मीडिएशन, मीडिएशन कार्यवाहियों पर ये लागू नहीं होता है। मध्यस्थ के समक्ष कार्यवाहियों पर हमारा INDIAN EVIDENCE ACT apply नहीं होता है। अवमानना की कार्यवाहियों न्यायिक कार्यवाहियों के अंतर्गत सम्मिलित है, अतः साक्ष्य अधिनियम 1872 अवमानना की कार्यवाहियों पर लागू होता है। जो अवमानना किया जाता है, जैसे कोर्ट ने किसी को आदेश दिया लेकिन कोर्ट के आदेश को किसी के द्वारा नहीं माना जाता है, कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट अगर किया जाता है तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे हमारा INDIAN EVIDENCE ACT apply करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम, भारतीय साक्ष्य अधिनियम में कितने अध्याय एवं धाराएं हैं। अब इसके अंतर्गत कितने अध्याय और कितने धाराएं दिए गए हैं, तो साथियों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका करेक्ट आंसर सिक्स सी होगा। एक सौ सड़सठ धाराएं हैं एवं ग्यारह अध्यायों के अंदर इसको क्या किया गया है, इसको विभाजित किया गया है। आप यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देखिए कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर में कुल ग्यारह अध्याय और एक सौ सड़सठ धाराएं हैं। अंतिम अध्याय में केवल एक सेक्शन समाहित किया गया है, सेक्शन नंबर 167, जो कि ये स्टीफन साहब का ये कर्तव्य है कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ 167 सेक्शन के ही अंतर्गत हमका हमारा पूरा INDIAN EVIDENCE ACT को बना करके दे दिया और 1872 में इन्होंने बनाया और देखिए आज 2023 में भी क्या हो रहा है, एज यूजुअल प्रिवेल हो रहा है, थोड़ा सा इसमें चेंजेस करने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि the INDIAN EVIDENCE ACT applies to, INDIAN EVIDENCE ACT applies कहाँ होता है? प्रोसीजर बिफोर ट्रिब्यूनल्स पे तो बिल्कुल नहीं होता है। Affidavit present by any court officer होता है। प्रोसीडिंग बिफोर एन आर्बिट्रेशन नहीं होता है। नन ऑफ these, इन किसी पे भी इसका प्रोसीडिंग नहीं होता है। ठीक, एफिडेविट प्रोसीडिंग्स पे भी नहीं होता है क्योंकि आप लोगों ने शुरू में ही पढ़ लिया था कि जो शपथ पत्र दिया जाता है उस पर भी हमारा INDIAN EVIDENCE ACT apply नहीं होता है। एक्सप्लेनेशन देखिए, एक्सप्लेनेशन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 1 के अनुसार, किसके अनुसार साथियों, तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम की 1872 की धारा 1 के अनुसार यह अधिनियम किसी न्यायालय या ऑफिसर के समक्ष पेश किए गए शपथ पत्रों और किसी मध्यस्थ के समक्ष कार्यवाहियों पर लागू नहीं होता है। अतः विकल्प बी और सी के संदर्भ में कथन लागू नहीं होता है। यह अधिनियम समस्त न्यायिक कार्यवाहियों पर लागू होता है। भारत संघ बनाम टी आर वर्मा 1957 ए I R के निर्णय अनुसार अधिकरण के समक्ष की कार्यवाही न्यायिक, न्यायिक नहीं होती है, अतः विकल्प डी इसका सही उत्तर मार्क किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 में हम देखते हैं, कह रहा है निम्नलिखित नीचे दिए गए कूट की सहायता का प्रयोग करें और गलत गलत कथन को चुनिए। गलत कथन कौन सा है? तो साथियों यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर मार्क किया गया है बी वाला मार्क किया गया है और कह रहा है गलत कथन को चूज करिए। गलत कथन में क्या क्या आता है साथियों? तो यहाँ पे दो दिया है, तीन दिया है और चार दिया है। कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम मध्यस्थ के समक्ष कार्यवाहियों पर लागू नहीं होता है। सही बात कह रहा है कि इस पर लागू होता ही नहीं है, तो ये तो इसको पहले ही हटा दीजिए। कह रहा है भारतीय साक्ष्य अधिनियम न्यायालय द्वारा साक्ष्य लेने हेतु नियुक्त किए गए आयुक्त के समक्ष कार्यवाहियों पर लागू नहीं होता है, यहाँ पे लागू होता है। गलत कथन कह रहा है, यहाँ पे आप क्वेश्चन को ऑब्जर्व करिए, कथन गलत कथन को चूज करने के लिए। इसका जो करेक्ट आंसर था बी था। अब आप इसके एक्सप्लेनेशन को देखेंगे तो और भी बेहतर तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के अनुसार न्यायालय, न्यायालय के न्यायालय के अंतर्गत नहीं आते हैं। न्यायालय के अंतर्गत क्या नहीं आते हैं साथियों? तो न्यायालय के अंतर्गत मध्यस्थ मीडिएशन नहीं आता है। ठीक, बात करते हैं नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन की इनके। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन निर्वचन खंड के अनुसार न्यायालय शब्द के अंतर्गत सभी न्यायाधीश और मजिस्ट्रेट तथा मध्यस्थों के सिवाय साक्ष्य लेने के लिए वैध रूप से प्राधिकृत सभी व्यक्ति आते हैं। अतः मध्यस्थ अधिनियम के अंतर्गत न्यायालय नहीं है, जो मध्यस्थ होता है ये न्यायालय के अंतर्गत इसको डील नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट में भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर में परिभाषित न्यायालय के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है, किसको शामिल नहीं किया गया? तो साथियों आप सभी को पता है कि मध्यस्थ साहब को यहाँ पे शामिल नहीं किया गया है, जो कि मीडिएशन से हमारे डील करते हैं। जब हम सीपीसी में जाएंगे तो सेक्शन नंबर 89 को पढ़ेंगे, outside settlement, settlement outside the court के बारे में वहाँ पे बात किया जाता है। मीन्स कि सेक्शन 89 को पढ़ेंगे, ऑर्डर 10 को पढ़ेंगे और रूल 1 को पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको देखने के लिए मीडिएशन के बारे में मिलेगा। और मीडिएशन का एक्ट कौन है? एडीआर, मीन्स कि अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, जिसको कि हम लोग 1996 का एक्ट है उसी के अंतर्गत हम इसको डील करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 22 हमारा आ जाता है और इसमें कह रहा है कि अधिनियम की धारा तीन में परिभाषित शब्दों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। देखिए क्वेश्चन निगेटिव पूछ रहा है, कह रहा है कौन सा सही नहीं है, तो इसका बी वाला करेक्ट आंसर होगा न्यायालय में मध्यस्थ शामिल नहीं है। और बार बार यही क्वेश्चन आपको रिपीट करके मिलेगा कि न्यायालय के अंतर्गत मध्यस्थ को शामिल नहीं किया जा रहा है। मीन्स कि जो अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन है हमारा, जिसमें मीडिएशन, निगोशिएबल और कॉन्सिलिएशन होता है, इसको शामिल नहीं किया गया क्योंकि वो जुडिशियल प्रोसीडिंग नहीं होता है, वो non judicial extra judicial proceeding के अंतर्गत वो आता है। इसके एक्सप्लेनेशन को देखिए, कह रहा है भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के अंतर्गत न्यायालय शब्द के अंतर्गत मध्यस्थ सम्मिलित माने जाते हैं, जबकि शेष परिभाषित विकल्प सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डील करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय अधिनियम, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के अंतर्गत परिभाषित नहीं है। तो साथियों, आप सभी को पता है कि न्यायालय को परिभाषित किया गया, दस्तावेज को किया गया, साक्ष्य को किया गया, लेकिन संस्वीकृति को यहाँ पे परिभाषित नहीं किया गया। वहाँ पे दस प्रकार के इंटरप्रिटेशन क्लॉजेस दिए गए हैं सेक्शन नंबर तीन के अकॉर्डिंग, लेकिन वहाँ पे संस्वीकृति को इस प्रकार से इंटरप्रेट नहीं किया गया। एक्सप्लेनेशन देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा तीन के अंतर्गत न्यायालय, दस्तावेज, साक्ष्य तीनों को परिभाषित किया गया, किंतु संस्वीकृति को नहीं। संस्वीकृति के संबंध में उपबंध धारा 24 से लेकर के 30 के अंतर्गत किया गया है। धारा 24 से लेकर के 30 जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको संस्वीकृति के बारे में आपको देखने के लिए मिलेगा, कन्फेशन देखने के लिए मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 24 को डील करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य है? इसमें से पूछ रहा है किसको तथ्य माना गया है। हरि ने कहा, मोहन ने देखा, राम ने झूठ बोला, ये सभी के सभी क्या होते हैं? एक फैक्ट होते हैं, एक तथ्य के अंतर्गत काम करते हैं। एक्सप्लेनेशन देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के अंतर्गत हरि ने कहा, मोहन ने देखा, राम ने झूठ बोला, ये सभी क्या होते हैं? ये सभी के सभी तथ्य होते हैं। धारा तीन के पैरा दो में तथ्य के दृष्टांत ख पर ग यह स्पष्ट किया है कि मनुष्य द्वारा कुछ सुनना, देखना या कोई शब्द कहना, ये क्या होता है? एक फैक्ट के अंतर्गत आता है और इसको हम लोग फैक्ट मानते हैं according to the Indian evidence act. Next question की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन से तथ्य हैं, किसको हम तथ्य के रूप में मानते हैं? तो ये सभी के सभी तथ्य होते हैं। सोहन ने एक गधा गाय देखा, सोहन ने, सोहन ने मोहन से जाने को लिए कहा, शीतल ने, शीतल, शीतल की बड़ी इज्जत है। तो ये सभी क्या होते हैं? ये सभी के सभी एक फैक्ट के अंतर्गत माने जाते हैं और इन्हीं को फैक्ट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों, अब इसका एक्सप्लेनेशन देखने का कोई मतलब नहीं रह जाता, लेकिन देख लीजिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा तीन में तथ्य को परिभाषित किया गया। किसको परिभाषित किया गया साथियों? तो तथ्य को परिभाषित किया गया कि तथ्य किसको कहते हैं, फैक्ट किसको कहते हैं। धारा तीन के अनुसार ए, ऐसा कोई वस्तु, वस्तुओं की अवस्था, मीन्स कि ऐसी कोई वस्तु की बात कर रहा है, किसी वस्तु की अवस्था के बारे में बात कर रहा है, या वस्तुओं का संबंध जो इंद्रियों द्वारा बोधगम्य हो, कोई मानसिक दशा जिसका भान किसी व्यक्ति को हो, तथ्य है। यह अतः उपर्युक्त सभी को क्या माना जाता है? सभी को एक तथ्य, एक फैक्ट के रूप में हम यहाँ पे मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कोई भी मानसिक दशा जिसका भान किसी व्यक्ति को, ये क्या कहलाता है? ये एक तथ्य के रूप में कहलाता है। इसी को हम लोग फैक्ट कहते हैं, इसी को हम लोग तथ्य कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि ऐसी कोई वस्तु, कह रहा है ऐसी कोई वस्तु, वस्तुओं की अवस्था या वस्तुओं का संबंध जो इंद्रियों द्वारा बोधगम्य हो, इसको क्या कहा जाएगा? इसको तथ्य है, इसको एक फैक्ट के रूप में देखा जाएगा और इसको फैक्ट भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के अंतर्गत सुसंगत तथ्य, सुसंगत तथ्य किसको कहते हैं? तो साथियों इसका ए वाला करेक्ट आंसर होगा, विधिक रूप से सुसंगत होने चाहिए। कैसे होने चाहिए? अगर सुसंगति की बात करते हैं, रेलेवेंसी की बात करते हैं, तो ये कैसा होना चाहिए? ये विधिक रूप से सुसंगत होना चाहिए। ऐसा नहीं कि अपने मन से जो भी हमने बता दिया वो सुसंगत है।
विधिक रूप से सुसंगत का मतलब सेक्शन नंबर पाँच से लेकर के सेक्शन नंबर पचपन के अंतर्गत अगर ये फॉल करता है तो हमको इसको रेलेवेंसी के अंतर्गत देखते हैं। अगर बेसिकली हम इंटेंशनली अगर सेक्शन नंबर सिर्फ फाइव देखते हैं तो वहाँ पे हमको सुसंगतता के बारे में, रेलेवेंसी के बारे में हमको देखने के लिए मिलता है। एक्सप्लेनेशन को डील करती है। देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा तीन के पैरा चार में सुसंगत की परिभाषा दी गई है। धारा के अनुसार एक तथ्य दूसरे तथ्य से सुसंगत तथ्य कहा जाता है, जबकि तथ्यों की सुसंगति से संबंधित इस अधिनियम के उपबंधों में निर्दिष्ट प्रकार से है। किसी भी प्रकार का वह तथ्य उस दूसरे तथ्य से संसक्त हो अर्थात विधिक रूप से सुसंगत कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 में सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए सही उत्तर के दर्शाइए। अब इसके एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए। दस्तावेज को कहाँ परिभाषित किया गया है, तो धारा तीन के इंटरप्रिटेशन क्लासेस है। प्राथमिक साक्ष्य धारा बासठ के अंतर्गत, द्वितीयक साक्ष्य धारा तिरसठ के अंतर्गत, मौखिक साक्ष्य धारा साठ के अंतर्गत परिभाषित किया गया। इस पे ज़्यादा आप टाइम न खोटा करिए अपना। क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी में कह रहा है क पर ख की हत्या का आरोप है, उसके विचारण में निम्नांकित में कौन विवा-, कौन विवादक तथ्य हो सकता है, कौन इसके अंतर्गत विवादक तथ्य हो सकता है। तो बी वाला इसका करेक्ट आंसर है, एक और तीन इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा, एक वाला और तीन वाला। कौन ने ख की हत्या की है, ये एक विवादक तथ्य हो सकता है। ख तीसरे वाले में कह रहा है क को ख से गंभीर और अचानक प्रकोपन मिला है, मीन्स कि ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन मिला है, जो कि हम देखते हैं कहाँ पे, हम देखते हैं इंडियन पेनल कोड के अकॉर्डिंग देखते हैं। एक्सप्लेनेशन नंबर फर्स्ट को हम देखते हैं ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन 300 का। आईपीसी की बात करते हैं तो एक्सप्लेनेशन देखिए, तथ्य क ने ख की हत्या की है, क, क को ख से गंभीर और अचानक प्रकोपन मिला है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम धारा तीन पैरा चार के अंतर्गत विवादक तथ्य में सम्मिलित है, जबकि क एक ईमानदार व्यक्ति है और क को सामाजिक सेवाओं के लिए पुरस्कृत किया गया था, विवादक तथ्य नहीं है, इसको विवादक तथ्य के अंतर्गत नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, किस वाद में एक पक्षकार द्वारा अभिकथन और प्रतिपरीक्षा, प्रति, प्रति, प्रतिपरीक्षा द्वारा अस्वीकृति तथ्य को कहा जाता है। तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर होगा, तो साथियों सी वाला इसका करेक्ट आंसर होगा और इसको विवादक तथ्य के अंतर्गत रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंतर्गत आता है, क्या आता है, एक व्यक्ति की कह रहा है एक व्यक्ति की कुछ ख्याति है, यह क्या है, यह एक प्रकार का तथ्य के अंतर्गत आता है, इसको फैक्ट के अंतर्गत मानते हैं। एक्सप्लेनेशन देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के पैरा दो में उल्लेखित दृष्टांत अंग के अनुसार किसी मनुष्य की कुछ ख्याति एक तथ्य के अंतर्गत सम्मिलित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, अमुक स्थान में अमुक क्रम से अमुक पदार्थ व्यवस्थित है, इसको क्या माना जाता है, यह भी एक प्रकार का तथ्य होता है, इसको भी फैक्ट के अंतर्गत ही डील किया जाता है। एक्सप्लेनेशन देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के पैरा दो में तथ्य के दृष्टांत क के अनुसार यह कि अमुक स्थान में अमुक क्रम में अमुक पदार्थ व्यवस्थित है, यह क्या है? ये एक प्रकार का तथ्य माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है, किस कथन को गलत माना गया है? तो साथियों यहाँ पे सी वाला जो कथन है इसी को गलत माना गया है। कह रहा है कि किसी विशिष्ट, कि, क किसी विषय में विशिष्ट शब्द को किसी विशिष्ट भाव में प्रयुक्त करता है, यह एक तथ्य नहीं है। जाहिर सी बात है इसको क्या मानना चाहिए, इसको तथ्य मानना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि यह एक तथ्य नहीं है। एक्सप्लेनेशन को डील करिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के पैरा दो के दृष्टांत घ के अनुसार क किसी विषय में विशिष्ट विशिष्ट शब्द को किसी विशिष्ट भाव में प्रयुक्त करता है, यह एक तथ्य है, अतः कथन सी गलत है और शेष सही सब सब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में कह रहा है कि निम्नलिखित में से, निम्न में से कौन सा साक्ष्य विधि से, विधि में सम्मिलित होते हैं, कौन से ऐसे साक्ष्य होते हैं जो विधि के अंतर्गत सम्मिलित होते हैं? तो इसका बी वाला करेक्ट आंसर होता है साथियों। और कह रहा है साक्ष्य में विधिक नियम के के बारे में बात कर रहा है। एक्सप्लेनेशन को देखिए, एक्सप्लेनेशन में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अनुसार एक तथ्य दूसरे तथ्य से सुसंगत तब होते हैं। कब उनको रेलिवेंसी मानी जाती है, कब उनको सुसंगत माना जाता है? जब तथ्यों की सुसंगति से संबंधित अधिनियम के उपबंधों में निर्दिष्ट प्रकारों में से किसी भी प्रकार से वह तथ्य उस दूसरे तथ्य से संसक्त होते हैं, अर्थात साक्ष्य विधि में साक्ष्य के विधिक नियम सम्मिलित माने जाते हैं, तभी की बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वे तथ्य जिन्हें जिन्हें किसी वाद में एक पक्षकार द्वारा अभिकथित किया जाता है तथा दूसरे द्वारा इनकार या या मना किया जाता है, इसको क्या कहा जाता है? इसको विवादक तथ्य के अंतर्गत रखा जाता है और इसको विवादक तथ्य कहा भी जाता है। एक्सप्लेनेशन को डील करिए, कह रहा है विवादक तथ्य से अभिप्रेत है ऐसा कोई भी तथ्य जिसे अकेले से, जिसे अकेले से या अन्य तथ्यों के संसर्ग में किसी ऐसे अधिकार, दायित्व या निर्योग्यता के जिसका किसी वाद का, किसी वाद या कार्यवाही में प्रख्यात या प्रख्यान किया गया अस्तित्व या अनस्तित्व के बारे में प्रकृति या विस्तार की उत्पत्ति अवश्य में होती है, अर्थात वे तथ्य जिन्हें किसी वाद में एक पक्षकार द्वारा अभिकथित किया जाता है तथा दूसरे द्वारा इनकार किया जाता है, विवादक तथ्य कहलाते, कहलाए जाते हैं। इसी को हम लोग विवादक तथ्य के अंतर्गत रखते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क पर ख की मृत्यु का आरोप है, उसने विचारण में निम्न तथ्यों में से कौन सा तथ्य विवादक तथ्य नहीं हो सकता? इसको, इसको किसके अंतर्गत विवादक तथ्य नहीं माना जाता है? तो ख पढ़ा लिखा व्यक्ति नहीं था, इसको विवादक तथ्य नहीं माना जाएगा। ठीक, आगे देखिए एक्सप्लेनेशन में, तथ्य क ने ख की मृत्यु करने के, करने के अभिप्राय से, अभिप्राय से उस पर वार किया, ख ने, ख ने क को उकसाया तथा क की आयु बारह वर्ष से कम थी तथा वह अपने कृत्य का परिणाम नहीं समझ सकता था। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के पैरा चार के अंतर्गत विवादक तथ्य से सम्मिलित है, जबकि ख पढ़ा लिखा नहीं था, विवादक तथ्य नहीं है, यह किसी भी प्रकार का विवादक तथ्य के अंतर्गत नहीं आता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ब की हत्या का अभियुक्त है। विचारण में निम्नलिखित में से कौन सा विवादक तथ्य नहीं है? यहाँ पे कौन सा विवादक तथ्य नहीं है? तो साथियों सी वाला यहाँ पे विवादक तथ्य नहीं है। यह कि और एक अच्छे चरित्र का व्यक्ति था, यह एक विवादक तथ्य नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को यहाँ पे ऑब्जर्व करिए। क्वेश्चन नंबर 39 के बारे में कह रहा है कि साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन में इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों को किस तिथि से शामिल किया गया? तो साथियों ये पता होना चाहिए आपको कि हमारा सन 2000 से IT act को लागू किया गया और कब ये आया था? तो 17 अक्टूबर 2000 को इसको क्या किया गया? इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख के रूप में भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत इसको शामिल कर लिया। भारतीय साक्ष्य अधिनियम में इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य को दस्तावेज दस्तावेजी साक्ष्य के रूप में 17 अक्टूबर सन 2000 को सम्मिलित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, न्यायालय को दिया गया शपथ पत्र क्या होता है साथियों? तो ये साक्ष्य नहीं होता है। जो न्यायालय को आप एफिडेविट देते हैं ये आपके लिए साक्ष्य के रूप में कार्य नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सिविल प्रक्रिया संहिता संशोधन अधिनियम सन 2002 साक्ष्य के रूप में अनुमति देता है। किसको अनुमति देता है? तो जो हलफनामा हम लोग दाखिल करते हैं उसी हलफनामा को यहाँ पे क्या देता है? ये अनुमति देता है। एक्सप्लेनेशन देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तीन के अर्थ में शपथ पत्र, जिसको हलफनामा भी कहा जाता है, साक्ष्य नहीं होता है। यहाँ पे साफ साफ बता दिया, जो कि शपथ पत्र होता है, हमारा एफिडेविट होता है, उसको साक्ष्य के अंतर्गत हम लोग कंसीडर नहीं करते हैं। और ये बात मैं शुरू से ही आपको बता रहा हूँ, एफिडेविट पे अपना INDIAN EVIDENCE ACT अप्लाई नहीं होता है। मीडिएशन सेंटर पे, मीडिएशन एंड कॉन्सिलिएशन सेंटर पे हमारा एविडेंस एक्ट अप्लाई नहीं होता। इसे, इसे साक्ष्य के रूप में काम में, काम में नहीं लाया जा सकता है। किसको? जो हलफनामा हम लोग देते हैं, जो एफिडेविट देते हैं, इसको साक्ष्य के रूप में हम लोग नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। यही एक्सप्लेनेशन पूरा बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों, कर रहा दस्तावेज है। दस्तावेज क्या होता है? उपर्युक्त सभी के सभी दस्तावेज हैं, जैसे उपहासांकन, जिसको व्यंग चरित्र कहा जाता है, ये भी एक दस्तावेज होता है, जिसको हम लोग कैरिकेचर कहा जाता है, ये भी एक दस्तावेज होता है। मुद्रित शिला, मुद्रित या फोटो चित्र शब्द, ये भी एक क्या होता है? दस्तावेज होता है। मानचित्र एवं शिला पर उत्सर्जन लेख, ये भी क्या होता है? एक प्रकार का ये दस्तावेज होता है। मीन्स कि एक दूध वाला है जो पढ़ा लिखा नहीं है, दीवार पे एक लाइन खींच करके चला जाता है, इसको क्या माना जाएगा? इसको भी एज अ दस्तावेज के रूप में कंसीडर किया जाएगा। भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा तीन के अनुसार दस्तावेज से ऐसा कोई भी विषय अभिप्रेत है जिसे किसी पदार्थ पर अक्षरों, अंकों या चिन्हों के द्वारा अभिव्यक्त किया गया। किसके द्वारा साथियों? तो अक्षरों के द्वारा, अंकों के द्वारा, चिन्हों के द्वारा या किसी भी द्वारा अभिव्यक्त किया गया। उदाहरण, लेख मुद्रित, शिला मुद्रित या फोटो चिन्ह, शब्द, मानचित्र या रेखा, फिर या फिर शिला पर किसी भी प्रकार का उद्धरण लेख किया जाता है, इन सभी को क्या माना जाता है? इन सभी को दस्तावेज के रूप में कंसीडर किया जाता है और माना जाता है कि ये क्या है, एक प्रकार के दस्तावेज हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज नहीं है, किसको दस्तावेज नहीं माना जाता है? तो जो मौखिक साक्ष्य होता है साथियों, इसको दस्तावेज के अंतर्गत नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज है, इसमें से किसको दस्तावेज माना जाता है? तो उपहंसांकन जो होता है साथियों, इसको दस्तावेज के अंतर्गत माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत निम्न में से कौन दस्तावेज नहीं है, किसको दस्तावेज नहीं माना जाता है? तो डी वाला इसका करेक्ट आंसर है। किसी आरोपी से पुलिस द्वारा बरामद चाकू जो न्यायालय में साक्ष्य के रूप में प्रस्तुत किया गया हो, इसको दस्तावेज नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 में कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के प्रावधानों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन एक दस्तावेज नहीं है, किसको दस्तावेज नहीं माना जाता है? तो उत्कीर्षण लेखयुक्त धातु का एक टुकड़ा जिसका प्रयोग घातक चोट कारित करने के लिए किया गया हो, इसको क्या माना जाए, इसको दस्तावेज नहीं माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है क्वेश्चन नंबर 47 में कि निम्नलिखित में से किस भारतीय, कौन भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत दस्तावेज शब्द के अंतर्गत के अर्थों के अंतर्गत नहीं आता है, तो कौन नहीं आता है? तो जो टेलीफोनिक वार्ता होता है ये इसके अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, धातु पट या शिलापट पर उत्कीर्ण लेख है, ये किस प्रकार का लेख है? तो ये एक दस्तावेज प्रकार का लेख होता है, यह एक दस्तावेज के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, न्यायालय में निरीक्षण के लिए प्रस्तुत दस्तावेजों में शामिल है, क्या शामिल है साथियों? तो एक, दो, तीन और चार एक चारों शामिल है। एक लिखित दस्तावेज भी शामिल है, एक उपहंसांकन भी शामिल है, एक इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज भी और एक शिला पर उत्कृष्टन लेख भी, सभी के सभी क्या होते हैं, एक दस्तावेज के रूप में न्यायालय के निरीक्षण के लिए शामिल है। और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है जो क्वेश्चन नंबर 50 है, निम्नलिखित में से किस में किसे सबूत नहीं माना जाता है? तो किसको सबूत नहीं माना जाता है साथियों? तो जो शपथ पत्र होता है, जो एफिडेविट होता है, इसको हम लोग सबूत के तौर पे नहीं देखते हैं। और ये शुरू से ही मैं आपको बता रहा हूँ कि जो शपथ पत्र होता है, जो एफिडेविट होता है, ये स-, ये हमारे लिए सबूत के तौर पे कार्य नहीं करता है। साथियों इस सेशन में इतना ही था जो कि INDIAN EVIDENCE ACT से रिलेटेड मैंने आपके लिए लेकर के आया था। साथियों नेक्स्ट सेशन में आपसे बहुत जल्द ही मिलते हैं। साथियों अगर आपको ये हमारा पढ़ाया हुआ तरीका, हमारा बताया हुआ तरीका अगर आपको अच्छा लगता है तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं कि आपको कैसे अच्छा लग रहा है। और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल बटन दबाना तो बिल्कुल ना भूलें, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट अपडेट लेकर के आ रहा हूं किसी भी स्टेट जुडिशरी से, वो लेटेस्ट अपडेट आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, अब फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.